हेलो दोस्तों, welcome to my channel. और आज कंटिन्यू करने जा रहे हैं हम जो मैंने trackmarking की सीरीज शुरू की है उसका थर्ड पार्ट। दोस्तों इससे पहले मैं दो वीडियो अपलोड कर चुका हूं, प्लीज़ एक बार उन्हें ज़रूर जाके देख लें ताकि आपका बेस क्लियर हो सके और आगे की जो track की मार्किंग है आपको अच्छी तरह से समझाए। चलिए शुरू करते हैं। तो अगर आप trackmarking सीख रहे हैं तो आपको दो टर्म्स जिसे हम रेडियस और सरकमफ्रेंस कहते हैं, आपको इसे पता होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों आइए एक बार इसे अच्छी तरह से समझने का जतन करते हैं। दोस्तों जो सरकमफ्रेंस होता है उसे हम हिंदी में परिधि कहते हैं। दोस्तों कोई भी सर्कल है उसकी जो बाहरली सतह होती है उसके उस पर हम अगर एक पॉइंट से लेकर किसी मीटर से अगर उसकी मेज़रमेंट करते हैं, जहाँ से लेकर एक पॉइंट से लेकर और उसका पूरा चक्कर लगाने के बाद उसी पॉइंट पर अगर वापस आते हैं तो जितना उसका डिस्टेंस होगा उसे हम सरकमफ्रेंस कहते हैं। जैसे ये मेरे हाथ में मार्कर है, अगर इसे हम बाहरली सतह इसकी अगर मेज़रमेंट करेंगे, मेज़र करेंगे तो उसकी वो परिधि होगी, उसे हम सरकमफ्रेंस कहते हैं। इसी तरह दोस्तों आ, आ, इस अगर हम इसके इसे बीच में से काट देते हैं, सर्कल है, सर्कल में सर्कल को हम अगर बीच में से ऐसे काट देते हैं तो हमें इसे हम कहते हैं व्यास और इंग्लिश में इसे कहते हैं डायामीटर। इधर लिख देता हूँ डायामीटर। दोस्तों एक काम कहाँ पर आता है, आइए इसे देख लेते हैं। दोस्तों अगर हम एक एक डायामीटर जैसे कि एक अर्ध चक्कर को इधर ड्रॉ करते हैं, ठीक है, और सेम ही जो आधा जो चक्कर हमारे पास बचा पड़ा है उसको हम इस साइड ड्रॉ करते हैं। दोस्तों आपको ये थोड़ा थोड़ा track के जैसा लगता होगा। अगर इसे हम ऐसे इसकी स्ट्रेट बना देते हैं तो आप ऐसे इसे समझ लें कि ये अभी track हमारा जो बॉर्डर है वो कंप्लीट हो गया। इसी तरह आपको ये मालूम होना चाहिए जो हमारा सरकमफ्रेंस है या डायमीटर है वो क्या है। इसी तरह हमारे पास एक होता है रेडियस, आइए उसे देखते हैं। दोस्तों अगर हम कोई भी चक्कर ड्रॉ करते हैं तो उसका एक सेंटर बिंदु, एक पॉइंट होता है जिससे वो ड्रॉ किया जाता है। इस बिंदु से लेके, इस सेंटर पॉइंट से लेके जो हमारी बाहरली सतह है वहाँ तक का जो डिस्टेंस है उसे हम कहते हैं रेडियस। जहाँ से लेके जहाँ तक इसे हम कहते हैं रेडियस।
दोस्तों जब भी हम track की कर्व को ड्रॉ करते हैं, जहाँ प्लेस में जाके, भूमि में जाके हम उसको बनाते हैं जब भी, तो हमें रेडियस की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए आपको दोस्तों जे जे जो टर्म्स है रेडियस, डायमीटर आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे हम देखते हैं इसे निकालने का फार्मूला क्या है, उसे भी एक बार देख लेते हैं। चलिए देखते हैं हम रेडियस और सरकमफ्रेंस निकालने का फार्मूला, क्योंकि आप जब भी track बनाने जाओगे किसी संस्था में तो आपको रेडियस भी पता होना चाहिए और सरकमफ्रेंस निकालने का फार्मूला भी पता होना चाहिए। दोस्तों ये बहुत बेस से आपका बेस स्ट्रॉन्ग करने के लिए जो मैं वीडियो तैयार करूँ, चलो आइए देखते हैं। पहला रेडियस, रेडियस निकालने का फार्मूला इधर लिखते हैं और दूसरा है सरकमफ्रेंस। दोस्तों अगर आपने रेडियस निकालना है तो आपके पास सरकमफ्रेंस होगा, अगर आपने सरकमफ्रेंस पता करना है तो आपके पास रेडियस होगा। इसलिए सिंपल हो जाता है। अगर आपने रेडियस निकालना है तो आपके पास सरकमफ्रेंस होगा, तो सरकमफ्रेंस होगा उसे आप डिवाइड कर देंगे टू पाई से, ठीक है, टू पाई से। तो इसी तरह दूसरा फार्मूला, अगर आपके पास सरकमफ्रेंस आपने पता करना है तो आपके पास रेडियस होगा, तो रेड सरकमफ्रेंस पता करने का फार्मूला है टू पाई आर, आर यानी कि रेडियस, रेडियस आपके पास होगा तो आप उससे सरकमफ्रेंस पता कर सकते हो। अगर आपने अगर आपने इधर रेडियस पता करना है तो आपके पास सरकमफ्रेंस होगा तो आप उससे आप रेडियस पता कर सकते हो। चलिए आइए देखते हैं। आ, दोस्तों मान लीजिए इधर एक छोटा सा track ड्रॉ करते हैं। ये जी देखिए ऐसा होता है ना track, ठीक है। मान लीजिए जो आपके पास जो कर्व है, ठीक है, दो कर्वे होती है ना एक track में। मान लीजिए इसका जो डिस्टेंस है, जो कर्व का डिस्टेंस है वो है 220 दोनों का, ठीक है। तो हम लिख देंगे, इधर लिख देंगे सी यानी कि कर्व, सरकमफ्रेंस किसका, कर्व का, तो इधर लिख देंगे 220, उसे डिवाइड कर देंगे टू पाई से, ठीक है। दोस्तों पाई की वैल्यू जो होती है वो होती है बाई बटे सात, ठीक है। जो पाई की वैल्यू होती है वो होती है बाई बटे सात। तो दोस्तों जो पहले पाई की अगर हम बाई को सात से डिवाइड करते हैं, जो पहले इसकी वैल्यू आती थी वो आती थी तीन आ, आ, तीन point one four two eight five seven one, yes seven one, ठीक है, यस जी इतनी थी। लेकिन दोस्तों अभी आधुनिक युग कंप्यूटर युग है, तो इसे डीपली स्टडी किया, डीपली रिसर्च किया गया। तो इसके बाद जो अभी न्यू जो पाई की वैल्यू आई है, जिसे सभी जो इंटरनेशनल लेवल पे इंक्लूड किया जाता है, वो इसकी वैल्यू आती है, वो होती है थ्री पॉइंट, मैं इसे याद रखने, याद रखता हूँ तो ऐसे याद रखता हूँ, three point one four one five nine, मैं ऐसे याद रखता हूँ चौदह पंद्रह नौ, थ्री पॉइंट चौदह पंद्रह नौ, मैं ऐसे इसको याद रखता हूँ। आप भी ऐसे आसान तरीके से इसे याद रखते हैं, रख सकते हैं। तो दोस्तों ये पाई की वैल्यू है, ये पाई की वैल्यू इतनी है, ठीक है। तो आइए इसे इरेज कर देते हैं। आगे हमने करना क्या है, ये हमने पाई की वैल्यू निकाल ली है, तो हमने अभी पाई इसको आगे देख लेते हैं, ठीक है। डिवाइड करते हैं टू इंटू कितना है पाई की वैल्यू कितने हैं, थ्री पॉइंट चौदह पंद्रह और नाइन, ठीक है। दोस्तों हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं दोनों को तो वो आता है, इसको मैं याद रखने के लिए ऐसा करता हूँ, सिक्स पॉइंट अठाई तीन सौ अठारह, आप देख लें, मैं ऐसे याद करता हूँ अठाई तीन सौ अठारह, मेरे तो दिमाग में अभी काफ़ी काफ़ी समय से मैं इसको याद कर रहा हूँ तो मेरे अभी माइंड में जो बैठ गया अच्छी तरह से, आप भी इसे याद रखते हैं, अठाई तीन सौ अठारह, ठीक है। इसकी अभी वैल्यू आ गई है, तो हमने जो वैल्यू इधर पुट कर देनी है, ठीक है। इसको अरेंज कर देता हूँ, ये सेम वैल्यू इधर आ जाएगी अठाई तीन सौ अठारह। दोस्तों अगर हम इसको ऐसे डिवाइड करते हैं तो उसकी वैल्यू आ जाएगी, उसका आंसर आ जाएगा थर्टी फाइव पॉइंट ज़ीरो वन। तो दोस्तों ये हमारा आ जाएगा रेडियस। हमने क्या पता करना था, हमने रेडियस पता करना था ना, इधर देखो आप, हमने रेडियस पता करना था, तो रेडियस कितना आ जाएगा थर्टी फाइव पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है। रेडियस कहाँ का, इधर जो सेंटर पॉइंट होगा वहाँ से इसको हम जो कर्व बनाएंगे उसका रेडियस आ गया, ठीक है। तो दूसरी, दूसरी बात है, इसको रेज कर देते हैं आपको, ठीक है। तो दूसरी बात है कितना आ गया था, थर्टी पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है। और दूसरी बात, अगर आपने सरकमफ्रेंस किसी track का पता करना है तो आपके पास रेडियस होगा, ठीक है। उल्टा होता है दोस्तों, अगर सरकमफ्रेंस करना है तो आपके पास रेडियस होगा, अगर रेडियस आपने पता करना है तो आपके पास सरकमफ्रेंस, एक वस्तु आप दोनों में से एक चीज़ होनी चाहिए आपके पास। तो अभी इधर देख लें, हमने पाई की वैल्यू जो दो से गुना करने के बाद क्या निकाली थी, छः पॉइंट अठाई तीन सौ अठारह, इतनी आई थी ना। तो पाई का जो रेडियस है वो रेडियस हमारे पास आ गया, कितना है रेडियस तो हमें हमको पता होगा तभी हम सरकमफ्रेंस निकाल पाएंगे ना। रेडियस आएगा थर्टी फाइव पॉइंट ज़ीरो वन, अगर इसको हम आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो वो आ जाएगा दो सौ बीस। दो सौ बीस क्या आ गया, सरकमफ्रेंस आ गया, किसका, track का।
इसी तरह दोस्तों ये सिंपली है फार्मूला, आप आपको आप इसे अच्छी तरह याद कर लें तो आपको आने वाली जो आगे वीडियो होगी या trackmarking में कोई परेशानी नहीं होगी, आप बेहतर बेहतरीन तरीके से सीख पाएंगे। तो हमें जहाँ तक अभी ये तो पता चल गया है कि हमने रेडियस कैसे निकालना है और सरकमफ्रेंस कैसे निकालना है, हमें फार्मूला पता चल गया है। चलिए दोस्तों आगे कुछ इंटरेस्टिंग देखते हैं जिससे आपको track की मार्किंग और क्लियर हो जाएगी। दोस्तों अगर आपको स्टेट पता हो किसी भी, अगर track की जो स्टेट्स होती है अगर आपको पता हो, मान लीजिए अगर इस ये track है इसकी स्टेट जो 90 है, ठीक है, तो दोस्तों दोनों दोनों जो स्टेट होगी इसकी वो 90 एक होगी और दूसरी 90 इसके प्लस कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 180 आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों दूस, जो पूरा track होता है वो होता है 400 मीटर का, तो 400 मीटर से हम 180 माइनस कर देंगे तो वो आ जाएगा 220, ठीक है। 220 की ये दोनों कर्व आ गई है, लेकिन हमें एक कर्व का पता करना है तो इसे दो से हम डिवाइड कर देंगे तो वो आ जाएगी 110, यानी कि ये 90 का हो जाएगा और ये 110 और ये 110 का। इस तरह हम कर्व से स्टेट और स्टेट से कर्व पता कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर इसी तरह हमें अभी कर्व जो पता चल गई इधर वो कितनी आ गई है, 220 आ गई है ना। तो इसका अभी हमें कर्व तो पता चल गई है, तो हमें कर्व पता यानी कि सी हमें सरकमफ्रेंस तो पता है, तो हमने अभी रेडियस निकालना है, सिंपल ही है। तो रेडियस का क्या आता है, दो पाई, दो पाई की वैल्यू हमने क्या की थी, सिक्स पॉइंट अठाई तीन तीन सौ अठारह, अठारह होता है ना, अठारह, <clears throat> ठीक है। तो हम इसको अगर डिवाइड करते हैं, इधर कर लेते हैं, दो सौ बीस सिक्स पॉइंट अठाई तीन सौ अठारह को इससे हम डिवाइड करते हैं, वो कितना आ जाएगा पैंतीस पॉइंट जीरो एक। तो इसका रेडियस आगे आ जाएगा पैंतीस पॉइंट जीरो एक, ठीक है। ऐसे हम अगर हमें स्टेट पता हो, स्टेट से हम कर्व, और कर्व पता हो तो उससे हम, अगर स्टेट पता हो तो उससे कर्व, कर्व पता हो तो उससे स्टेट पता कर सकते हैं। दोस्तों एक पॉइंट और है बहुत इंटरेस्टिंग, वो भी पॉइंट है, ये उसे भी एक बारी देख लेते हैं। चलिए उसे भी देख लेते हैं। दोस्तों जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक में जो track यूज़ किया जाता है उसकी जो स्टेट होती है वो होती है 84.39। अभी दोस्तों ये हम हमारे मन में एक क्वेश्चन उठना चाहिए, जो हम भी पढ़ते थे, हम भी सर से जी पूछते थे, सर ये जो इंटरनेशनल लेवल पे जो track मार्क किया जाता है उसकी जो जो स्टेट है वो पॉइंटों में क्यों है, वो टोटल क्यों नहीं है, इतनी 84 या 85 इतनी क्यों नहीं है, ये पॉइंटों में क्यों रखी गई है। ज़्यादातर तो ऐसे जब भी हम track बनाते तो नहीं रखते, लेकिन इंटरनेशनल जो standard track है जो स्टैटिक का track है उसकी जो लेंथ सॉरी स्टेट है वो पॉइंटों में है। इसका कारण जो कह जो कारण है, मैंने बहुत सारी यूट्यूब पे वीडियो देखी, लेकिन किसी ने भी इतने डिटेल्स में जो एक्सप्लेन नहीं किया। बहुत क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, दोस्तों आपको भी समझना चाहिए। कितनी होती है? एट्टी फोर थर्टी नाइन, ठीक है। तो दोस्तों बहुत सारे जो एथलीट है उन पे रिसर्च की गई है, बहुत ज़्यादा सारों से। उसमें कुछ नो उनमें से जो कुछ एथलीट है उन्होंने क्या, जब हम थर्टी फाइव रेडियस वाला जो कर्व है उस पर भागते हैं तो हमें अच्छा लगता है, तो हमें जो परफॉर्मेंस हमारी जो वो बेटर आती है। तो अन्य जो कुछ बचे हैं उन्होंने क्या, जो हम जब थर्टी एट रेडियस वाली कर्व पे भागते हैं तो हमें अच्छा लगता है। तो तो इसमें जब क्या हुआ, जब बहुत सारी रिसर्च की गई, बहुत सारे एथलीट कुछ ऐसे भी हो गए जिसनों जिन्होंने थर्टी सिक्स या थर्टी सेवन भी कहा होगा, लेकिन ज़्यादातर जो एथलीट हैं उन्होंने यही बताया कि हमें ये दो जो आंकड़े हैं अगर इसकी रेड इतने रेडियस वाली कर्व है तो हमें जो अच्छा लगता है भागना, हमारी परफॉर्मेंस इंक्रीज होती है, बेटर होती है। तो दोस्तों क्या किया गया, इन दोनों को जो दोनों आंकड़े हैं इनको प्लस कर दिया गया और प्लस करके कितना आया, थ्री, ठीक है। तो इसको दो से डिवाइड कर दिया गया, <clears throat> सेवेंटी थ्री को टू से डिवाइड कर दिया गया और इसको डिवाइड करने के बाद कितना आया, छत्तीस पॉइंट पचास, ठीक है, छत्तीस पचास, हाँ इतना ही आ गया। अभी दोस्तों ये आ गया रेडियस, ठीक है, इतना आ गया रेडियस। दोस्तों ये जो स्टेट है ना, ओलंपिक लेवल की जो स्टेट है ये है कितनी है, four eighty four point thirty nine, इतनी है ना। दोस्तों जो इसका रेडियस है ना, जो इसको हम इसका जो रेडियस है वो जो रेडियस है वो है सिक्सटी थर्टी सिक्स पॉइंट फिफ्टी। दोस्तों जी इसका रेडियस, इसको जो रेडियस जो निकाला गया, इसको इसको जो प्लस करने के बाद जो रेडियस निकाला गया, रेडियस के जो मार्किंग की है, रेडियस लेने के बाद जो इसकी मार्किंग की है कर्व की, और इस साइड भी जो कर्व की मार्किंग की है, मार्किंग कर, कर्व की मार्किंग करने के बाद जो डिस्टेंस बच गया है, जो जहाँ से लेके जहाँ तक जो डिस्टेंस बच गया है उसे इंक्लूड कर दिया गया है पॉइंटों में। इसलिए जो इसका जो इंटरनेशनल ओलंपिक लेवल में, इंटरनेशनल ओलंपिक में जो जो track यूज़ किया जाता है वो इसलिए उसका जो डिस्टेंस है पॉइंटों में आता है, क्योंकि हमने जो रेडियस लिया है, रेडियस लेने के बाद जो मार्क की गई है, कर्व मार्क की गई है, उसके बाद दोनों दोनों साइड की जो कर्व मार्क करने के बाद जो जितना बीच में जहाँ से लग के जहाँ तक ये वाला जो एरिया जितना बच गया है वो पॉइंटों में आता है, इसलिए ये कारण है इसका। तो हम जब track मार्क करते हैं तो हम तो पहले स्टेट देखते हैं, स्टेट रख लेते हैं, लेकिन जो इंटरनेशनल लेवल लेवल पे जो track मार्क किया जाता है उसमें पहले कर्व इतने रेडियस लेके कर्व मार्क की जाती है, उसके बाद जो बीच का जो बच जाता है स्टेट उसको मार्क किया जाता है। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना चाहिए इसे। इंटरव्यू में इसमें क्वेश्चन भी किया जाता है कई बार। तो चलिए आगे देखते हैं। एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, आप प्लीज़ इसे पूरे ध्यान से सुने क्योंकि मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूँ। क्यों दोस्तों, जो हम एथलेटिक में track यूज़ करते हैं हम उसे 400 मीटर का कहते हैं, लेकिन दोस्तों जो track 400 मीटर का नहीं, वो होता है तीन सौ अठानवे पॉइंट तीन सौ अठानवे पॉइंट चौदह या सोलह मीटर का। जी हाँ दोस्तों, ये याद रखने वाली बात है। जो track होता है वो 400 मीटर का नहीं होता, वो उससे कम से कम दो मीटर कम का होता है, लेकिन हम उसे 400 मीटर का कहते हैं। ये वजह है दोस्तों, एक कारण है जिस ये उसे भी हम समझते हैं वो क्या कारण है जो track है जो 400 मीटर का नहीं होता। दोस्तों इधर एक track मैं ड्रॉ करता हूँ आपको समझाने के लिए। दोस्तों मान लीजिए कोई track 400 मीटर का है, मान लीजिए, वैसे होता नहीं है, मान लीजिए कोई track 400 मीटर का है, तो मान लीजिए हमने जो track की marking की है वो 400 मीटर के हिसाब से की है। तो अब मैंने पिछली वीडियो में <clears throat> आपको ये बताया है कि जो भी, अगर आपका रेज्ड बॉर्डर है, अगर आपका रेज्ड बॉर्डर है तब तो एथलीट 30 सेंटीमीटर दूर हटकर भागे भागता है जब भागेगा। अगर चूने वाला बॉर्डर है तो आपका एथलीट 20 सेंटीमीटर चूने की लाइन से थोड़ा हटकर भागेगा। ऐसे ही होता है ना, ऐसे बताया ना मैंने। तो मान लीजिए आपने जो 400 मीटर का track बना दिया है, ठीक है, तो आपका एथलीट तो मान लो रेज्ड बॉर्डर है तो वहाँ जहाँ से 30 सेंटीमीटर ऐसे 30 सेंटीमीटर दूर भागकर एक चक्कर लगा रहा है। तो दोस्तों अगर track 400 मीटर का है तो वो तो 30 सेंटीमीटर उससे ज़्यादा दूर भागेगा, तो फिर वो 400 मीटर नहीं भागा, वो तो फिर 402 मीटर जहाँ 402 मीटर भाग गया वो तो आपका तो एथलीट है, वो तो आपने उसको ज़्यादा रनिंग करा दी है। इसलिए जो हमारा एथलीट है वो अपनी रनिंग 400 मीटर करे, इसलिए जो हम track बनाते हैं वो उससे कम बनाते हैं। जो track बनाते हैं वो तीन सौ अठानवे पॉइंट चौदह या सोलह मीटर का होता है। इसलिए मान लीजिए हमने 400 मीटर का अगर track बना दिया तो एथलीट रनिंग क्या कर्व के ऊपर जो बॉर्डर के ऊपर करेगा तभी 400 मीटर होएगा ना। अगर 400 मीटर track ही बना दिया है तो फिर तो एथलीट, हमारे एथलीट को जो रनिंग करनी होगी वो तो रेज्ड बॉर्डर के ऊपर करेगा, तभी उसका जो डिस्टेंस वो चार चा, 400 मीटर होएगा, ऐसा होएगा ना। अगर दूर जाएगा तो उसका डिस्टेंस बढ़ जाएगा, अगर तीस, तीस मीटर, तीस सेंटीमीटर उससे हटकर करेगा तो उसका तो डिस्टेंस, जो डिस्टेंस है बहुत ज़्यादा हो जाएगा। अगर उसने अ, अ, पूरे 400 मीटर भागना है फिर तो रेज्ड बॉर्डर के ऊपर ऊपर ईंट के ईंट लगी उसके ऊपर ऊपर भागे हुए तो तभी होएगा ना 400 मीटर पूरा। इसलिए क्या करते हैं कि रेडियस जितना हमारा रेडियस आता है उसमें हम पहले ही जीरो पॉइंट, अगर रेज्ड बॉर्डर है तो जीरो पॉइंट तीस, अगर रेज्ड बॉर्डर नहीं चूने वाला बॉर्डर है तो हमें उसमें जीरो पॉइंट बीस पहले ही माइनस कर देते हैं। चलिए आइए इसे भी एक बारी और अच्छी तरह से समझ लेते हैं। अ, दोस्तों हमने स्टेट ली थी 90, ठीक है, तो इधर भी होगी 90। ते, तो इसके बाद हमारे पास जो कर्व आई थी वो थी 110 और 110, तो हमने इसका रेडियस निकालना है, ठीक है। Circumference divide two pi, two pi की वैल्यू कितनी थी वो सीधी देख लेते हैं, ठीक है, इतनी थी। तो इसको काटा पीटी करने के बाद हमारे पास जो रेडियस आया था वो था पैंतीस पॉइंट जीरो एक। इसे हम कहते हैं आर डी आर, यानी कि इधर लिख दूं रनिंग डिस्टेंस, तो आपको दिखाई दे रहा है कोई मार्कर नहीं चलना बंद हो गया, रनिंग डिस्टेंस रेडियस, ठीक है दोस्तों, इसे कहते हैं आर डी आर। जिस पे एथलीट ने रनिंग करनी है, जिस जिस डिस्टेंस से, जहां से जिस डिस्टेंस, डिस्टेंस से एथलीट ने रनिंग, जो मैं डॉटर लगाया ना, इस पे रनिंग करेगा, इसे कहते हैं हम R D R, running distance radius. लेकिन जो हमने मार्क करनी है, जो हमने, जो कर्व मार्क करनी है, जिस पे हमने ईंट लगानी है या कोई एल्युमिनियम का रेज्ड बॉर्डर लगाना है, अगर हमने रेज्ड बॉर्डर लगाना है तो, तो हम जहाँ से माइनस कर देंगे जीरो पॉइंट तीस, क्योंकि वो तीस सेंटीमीटर उससे दूर भागता है ना हटकर। तो अगर, अगर रेज्ड बॉर्डर नहीं है, चूने वाला बॉर्डर है, तो हम इस समय माइनस कर देंगे जीरो पॉइंट बीस, ठीक है। मान लीजिए रेज्ड बॉर्डर हम इसमें से माइनस करते हैं जीरो पॉइंट तीस, तो इसका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा चौंतीस, चौंतीस पॉइंट सेवेंटी वन, ठीक है, इतना आ जाएगा। इतना इत, इसे कहते हैं हम M, M D R, marking distance radius, या इसे कहते हैं सी डी आर। किधर लिखूं, वो नहीं है मार्कर कोई, हाँ ठीक है, नीला ले लेते हैं, सी डी आर, इसे रेज कर लेते हैं, C D R M D R, marking distance radius.
ठीक है, इसे कहते हैं हम कर्व डिस्टेंस रेडियस। ठीक है, मार्क डिस्टेंस रेडियस से ही हम जो कि मार्क करते हैं। अभी हम जब ने, जब भी हमने track मार्क करना है दोस्तों, तो हम क्या करेंगे, जे वाला जो रेडियस है हमारे पास, इसे कहते हैं आर डी आर, इससे नहीं मार्क करेंगे कभी। दोस्तों याद रखने वाली बात है, जब हम रेडियस निकाल लेते हैं, बहुत सारे जो हमारे स्टूडेंट हैं वो गलती कर जाते हैं, जो जे वाला आंसर से ही मार्क कर देते हैं। दोस्तों अगर हम <clears throat> जे वाले आंसर से track की मार्किंग करनी शुरू कर देंगे तो हमारा जो track है वो 400 मीटर का बन जाएगा, तो जो रनिंग करने वाला एथलीट है वो उसे ज़्यादा भागना पड़ेगा। लेकिन हम क्या करते हैं, उसमें जितना अगर रेज्ड बॉर्डर है तो पॉइंट तीस है, तीस, अगर रेज्ड बॉर्डर नहीं है, चूने वाला बॉर्डर है तो पॉइंट बीस पहले माइनस कर देते हैं। उसके बाद जो उसके बाद जो आंसर आएगा, यानी कि हमारे पास इतना आंसर आया, ठीक है, चौंतीस पॉइंट इकहत्तर जो आया ना, ठीक है, <coughs> सॉरी सेवेंटी वन, सेवेंटी वन जहाँ से हम खोल के ना इतना कितना खोलेंगे, four thirty four point seventy one खोल के इस पर हम ऐसे जो है कि कर्व को मार्क करेंगे, ठीक है, इतना खोल के मार्क करेंगे। और उसके बाद जब एथलीट हमारा रनिंग करेगा तो वो टोटल 400 मीटर की रनिंग करेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको समझने के लिए, समझाने के लिए मैंने आपको ये थोड़ा कचरा मचरा हो गया, लेकिन आप प्लीज़ इसे अच्छी तरह समझ लें, गलती मत कीजिए। आप जब भी आप track की मार्किंग करने जा रहे हो या सीखने वाले हो, प्लीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अ, मेरे को लगता है आपको मैंने जितनी मैं कोशिश कर सकता हूँ एफर्ट मैं अच्छी तरह समझाने का आपको जतन किया। प्लीज़ आपने अच्छी तरह अगर नहीं समझा प्लीज़ वीडियो को बैक करके एक दो बार और देखें, आपको अच्छी तरह समझा जाएगा। track की मार्किंग करनी हो तो आ, कितना एरिया चाहिए हमें, कितने एरिया की रिक्वायरमेंट ही हो, होती है हमें एक track बनाने के लिए। चलिए आइए उसे एक पता करते हैं। दोस्तों जब भी हमने track की रिक्वायरमेंट हमें पता करनी होती है, हम इसे डिवाइड कर देते हैं लेंथ और विड्थ में, इसकी लंबाई और चौड़ाई में हमें इसे डिवाइड कर देते हैं। दोस्तों track के अलावा हमें पाँच मीटर एक्स्ट्रा चारी दिश, चारों दिशा की ओर छोड़ देना चाहिए, ताकि हमें हमारे पास जो जंप होते हैं उसमें रनिंग कर ले रनिंग करने के लिए हमारे को रन, जो सरफेस चाहिए उसके लिए हमारे को पाँच मीटर एक्स्ट्रा छोड़ देना चाहिए। इसके अलावा जो एलिवेटर स्टैंड होता है वो भी track के बाहर की दिशा की ओर होता है। और भी बहुत सारे काम आता है, जैसे अब हमारे पास अगर पाँच मीटर हम चारों दिशा की ओर अगर छोड़ देते हैं। चलिए ये पता करते हैं हमारे पास टोटल जो एरिया हमें कितना चाहिए अगर हमें एक standard track या 400 मीटर का track बनाना है। दोस्तों हमने इसकी जो स्टेट है वो नब्बे मीटर जो हमने पहले जो वीडियो में जो की है उसके हिसाब से ही चलेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों, पहले हम इसकी लेंथ को नापते हैं, इसकी लेंथ को नापते हैं कितना हमारे को एरिया चाहिए, आइए उसे देखते हैं। दोस्तों पहले हमें पाँच मीटर जो पाँच मीटर हमने एक्स्ट्रा छोड़ना है वो हम इस इधर इंक्लूड कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों इसे प्लस कर देंगे। जहाँ अभी तक पाँच मीटर हमने छोड़ दिया, अब जहाँ से लेके जहाँ तक जो हमने आठ लेंस हम track आठ लेंस वाला track बनाने बनाने जा रहे हैं। तो दोस्तों हर लेन जो होती है वो होती है वन पॉइंट टू टू की। तो हमें आठ लेने का लेंस का जो track मार्क करना है तो हमें ऐसे इंटू कर देंगे, वो आ जाएगा nine point seventy six yes nine point seventy six आ जाएगा। तो जहाँ से लेके जहाँ तक हम इसको भी इसे भी प्लस कर देंगे। तो अब देन हमारे पास आएगा रेडियस। अब जहाँ तक तो हमने ऐड कर दिया और हमारे पास आ जाएगा रेडिया। रेडियस हमने अभी जो पीछे मैंने बताया, हमें जो आर डी आर रेडियस नहीं लेना, हमें एम डी आर या सी डी आर जिसे कहते हैं वो रेडियस लेना है। वो हमने कितना था हमारे पास चौंतीस पॉइंट सेवेंटी वन। हम जहाँ तक आगे जहाँ तक जोड़ लिया। अब जहाँ से दोस्तों जहाँ तक हमारे पास है स्टेट, वो कितनी ली है हमने, प्लस कर देंगे नब्बे, ठीक है। तो फिर से हम जहाँ तक आगे, अब जहाँ से फिर हमने रेडियस लेना है चौंतीस पॉइंट सेवेंटी वन, ठीक है। अब जहाँ आगे, जहाँ से हमने आठ लेंस को जोड़ना है, प्लस करना है, वो कि उसका टोटल आठ लेंस का हम टोटल करेंगे, वो आ जाएगा nine point nine point seventy six आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद प्लस कर देंगे पाँच एक्स्ट्रा जो इसके बाद आएगा। तो दोस्तों इस टोट इस जो संख्या हमारे पास है इसको हम अगर टोटल कर देंगे तो आ जाएगा one eighty eight point ninety four, ठीक है। इसको प्लस करने के बाद इतना आ जाएगा। तो उसके बाद हम जो इसकी विर्थ है उसको प्लस करेंगे। पहले क्या लेंगे हम, पहले पाँच मीटर जो हमने एक्स्ट्रा छोड़ छोड़ा है बार बार की तरफ उसे हम लेंगे। उसके बाद हम जहाँ से आगे हम जहाँ तक हमने जो लेंस है आठ उसको इसमें प्लस करेंगे, वो आएगा नाइन पॉइंट ठीक है, सेवेंटी सिक्स आ जाएगा। उसके बाद अब हमारे पास दोस्तों इधर से मैं आपको समझाने का जतन करता हूँ। इधर से शुरू किया, पाँच मीटर हो गया। उसके बाद जे आठ लेंस हमने इधर जोड़ ली। अभी हमारे पास इधर तो उसके बाद हमारे पास रेडियस शुरू होता है। हमने इधर दोस्तों हमने दो रेडियस लेने, इधर से लेके वन रेडियस और जहाँ से लेके फिर दूसरा रेडियस, इसलिए हमें दो रेडियस जहाँ प्लस कर देने हैं। चौंतीस पॉइंट इकहत्तर प्लस चौंतीस पॉइंट सेवेंटी वन, ठीक है। अब जहाँ तक आगे, जहाँ जहाँ से लेके जहाँ तक हमने फिर जो लेंस है आठ उसको प्लस कर देना है।
और पाँच मीटर एक्स्ट्रा, ठीक है। जो हमारा जो टोटल इसको हम प्लस करेंगे वो आ जाएगा ninety eight point ninety four, ठीक है। इसको प्लस करने के बाद आ गया है हमारे पास one eighty eight point ninety four और इसे प्लस करने के बाद हमारे पास आ गया ninety eight point ninety four, ठीक है। तो हम अगर हमारा जो गलत है जैसे ही उससे एक और तरीके से हम देख सकते हैं। इस, इस साइड को हमने स्टेट जो 90 मीटर स्टेट है वो इसमें प्लस की है और अगर इसमें हम अगर 90 मीटर प्लस कर देंगे तो इतना ही आ जाएगा, या इसमें इसमें 90 मीटर जो माइनस कर देंगे तो इतना आ जाएगा, ठीक है। अब इसको क्या करना है, जो हमारे पास इधर ही कर लेते हैं, ठीक है। हमारे पास जो लेंथ है one eighty eight point ninety four, इसे कर देंगे इंटू कितने से, ninety eight point ninety four से, इतना ही है ना, आ, हाँ। और इसे इंटू करने के बाद जो आंसर आएगा हमारे पास आ, वो आएगा one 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 eight six ninety three और इधर इधर है point seventy two thirty six इतना। अभी कहाँ लिखूँ मैं, इधर रेज कर देता हूँ, अठारह six ninety three seventy two thirty six square square metres area हमें चाहिए एक नब्बे मीटर स्टेट का track बनाने के लिए। दोस्तों दोस्तों ये तीसरी वीडियो भी आज बेसिक पे ही पूरी तरह बन गई है। मेरे को लगता था मैं दो वीडियो में कंप्लीट कर दूंगा, लेकिन दोस्तों जो track है बहुत कॉम्प्लिकेटेड है और बहुत डीप डीप से मैंने समझाने का जतन किया है। मेरे को लगता है आपको मेरा एफर्ट अच्छा लगा होगा। प्लीज़ अगर आपको कुछ भी नया सीखने को मिला तो प्लीज़ करें, लाइक करें, अपने दोस्तों का शेयर करें। अब अब नेक्स्ट वीडियो जब हम चौथी वीडियो हम चौथे पार्ट में जाएंगे तो हम प्रॉपर अब इसकी मार्किंग करनी शुरू कर देंगे। तो चलिए देखते हैं, अब चौथी वीडियो में मिलते हैं दोस्तों।